Good afternoon students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में वारेन हेस्टिंग्स के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, वारेन हेस्टिंग्ज है, यह है मतलब ब्रिटिश साम्राज्य की ओर से भेजा गया भारत में गवर्नर जनरल था और मतलब इसके काल में क्या-क्या प्रशासनिक जो सुधार हुए थे उन सभी बातों के बारे में हम पढ़ेंगे। तो इससे पहले हमने क्लाइव के बारे में पढ़-, पढ़ा था, तो उस वीडियो को भी आप ध्यान से देखिएगा। तो देखिएगा, बंगाल में ब्रिटिश शासन की स्थापना के बाद कंपनी के साम्राज्य की वृद्धि हो रही थी। बढ़ते हुए साम्राज्य में प्रशासनिक पुनर्गठन की भी जरूरत थी। अतः जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, उ-, मतलब उसने जैसे जैसे साम्राज्य विस्तार किया वैसे वैसे अपने क्षेत्रों में प्रशासनिक व्यवस्था का पुनर्गठन भी किया। साम्राज्य विस्तार और पुनर्गठन की इस प्रक्रिया में कंपनी सरकार ने भारत में कुछ ऐसे गवर्नर जनरल भी भेजे जिन्होंने कंपनी राज्य का विस्तार कर कंपनी के प्रभाव में वृद्धि की और कुछ ऐसे गवर्नर जनरल भी भेजती रही जिन्होंने विस्तृत साम्राज्य को संगठित करने में अपनी रुचि दिखाई। अतः सत्रह सौ बहत्तर से सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी के बीच विभिन्न गवर्नर जनरलों द्वारा किए गए प्रशासनिक जो परिवर्तन हैं उनके बारे में मतलब, अ, अ, मतलब काफ़ी लोगों ने, अ, बताया है। तो इसी प्रकार से जैसे कि इस वीडियो में हम आपको वारेन हेस्टिंग्स द्वारा प्रशासन का जो पुनर्गठन किया था उसके बारे में पढ़ेंगे, बताएंगे, ठीक है। तो देखिएगा, वारेन हेस्टिंग्स है, ये सत्रह सौ पचास इसमें कंपनी का कर्मचारी बनकर कलकत्ता आया था। अपनी योग्यता और लगन के कारण वह निरंतर उन्नति करता गया और सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में उसे बंगाल का गवर्नर नियुक्त कर दिया गया। किंतु उस समय कंपनी के सम्मुख अनेक समस्याएं उपस्थित थी। क्लाइव द्वारा स्थापित द्वैध शासन के बुरे परिणाम भी स्पष्ट दिखाई देने लगे थे। तो देखिए स्टूडेंट्स, द्वैध शासन के बारे में भी हमने आपको पहले पढ़ाया था। तो ये क्लाइव ने स्थापित किया था और बंगाल में, और द्वैध शासन के क्या, अ, अच्छे परिणाम निकले, क्या बुरे परिणाम निकले, इन सब बातों के बारे में हमने आपको पढ़ाया था। और कंपनी के अंग्रेज कर्मचारियों तथा भारतीय नायब दीवानों ने अत्याचारों द्वारा अपनी जेबें गर्म करना तथा जनता का तीव्र शोषण करना आरंभ कर दिया था, ठीक है। कंपनी के संचालकों को भी विश्वास हो गया था कि कंपनी के राजस्व का एक बहुत बड़ा भाग कंपनी के कर्मचारी अपने निजी अधिकार में रख लेते हैं। अतः सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में संचालक समिति ने बंगाल कौंसिल के अध्यक्ष को आदेश दिया, ठीक है, क्या दिया कि कंपनी स्वयं दीवानी का कार्य करे तथा राजस्व वसूली का कार्य कंपनी के कर्मचारियों द्वारा किया जाए। नायब दीवान तथा उसके अधीन कार्य करने वाले समस्त कर्मचारियों को पदच्युत कर दिया जाए। दोनों नायब दीवानों को बंदी बनाकर उन पर मुकदमा चलाया जाए ताकि नायब दीवानों द्वारा किए गए धन का अपहरण व घूसखोरी का पता लगाया जा सके, ठीक है।
और इस आदेश के कारण वारेन हेस्टिंग्स ने अपना पद ग्रहण करते ही क्लाइव द्वारा स्थापित द्वैध शासन का अंत कर दिया था, ठीक है। दोनों नायब दीवानों कौन कौन थे ये? राजा खां और सिताब राय। इनको पदच्युत कर उन पर मुकदमा चलाया गया। इन दोनों के विरुद्ध कोई ठोस सबूत नहीं थे। केवल दीवानी का कार्य अपने हाथ में लेने के औचित्य को सिद्ध करने के लिए ये मुकदमे चलाए गए थे। यह मुकदमा दो वर्ष तक चलता रहा और अंत में उन्हें निर्दोष घोषित कर दिया गया। इन मुकदमों से इतना लाभ अवश्य हुआ कि दोनों नायब दीवानों की प्रतिष्ठा पूरी तरह से समाप्त हो गई तथा कंपनी को प्रभाव बढ़ाने का अवसर प्राप्त हो गया। दीवानी के प्रबंध के साथ साथ दीवानी तथा न्याय का उत्तरदायित्व भी कंपनी पर आ गया था। द्वैध शासन के कारण पुरानी न्याय प्रणाली पूरी तरह से समाप्त हो चुकी थी, ठीक है। हमने आपको पहले भी बताया था कि जो द्वैध शासन था ये मतलब वैसे तो ये नाय जो नवाब था उस उसके अधिकार में था, लेकिन इसका जो भी मतलब ज़्यादा जो मतलब कंट्रोल था वह है कंपनी के हाथ में था और कंपनी वह लोगों का, यहाँ के किसानों का खास तौर से शोषण कर रही थी, ठीक है। कंपनी के कर्मचारियों ने सामान्य नागरिकों तथा शिल्पियों पर भीषण अत्याचार करना आरंभ कर दिया था। स्वयं संचालक समिति ने 10 अप्रैल सत्रह में अपने कर्मचारियों के इन अत्याचारों को स्वीकार किया था। अतः संचालकों ने बंगाल में न्याय व्यवस्था सुधारने का आदेश दिया, ठीक है। भारत में कंपनी के कर्मचारियों का लक्ष्य अधिकाधिक धन कमाकर इंग्लैंड लौट जाना होता था। कंपनी के कर्मचारियों को निजी व्यापार की छूट भी प्राप्त थी और कुछ निश्चित कार्यों पर उन्हें कमीशन भी दिया जाता था। इसके अलावा कर्मचारियों को भेंट व उपहार भी मिलते रहते थे। इस प्रकार एक ओर तो कंपनी को दीवानी का उचित प्रबंध करना था तो दूसरी ओर अपने कर्मचारियों के निजी व्यापार एवं घूसखोरी पर प्रतिबंध लगाना था। अतः वारेन हेस्टिंग्स के प्रशासनिक परिवर्तनों का उद्देश्य कंपनी को इन कार्यों के योग्य बनाना था, ठीक है। तो इस वीडियो में आपने ये समझा होगा कि भाई जो क्लाइव द्वारा जो स्थापित किया गया द्वैध शासन था, उसके जो बुरे कार्य थे, जो उनके दोष थे, उनको दूर करने के लिए वारेन हेस्टिंग्स ने मतलब कई अपने आदेश निकाले थे, ठीक है। आगे के वीडियो में हम आपको वारेन हेस्टिंग्स द्वारा किए गए अन्य जो प्रशासनिक कार्य हैं उनके बारे में पढ़ाएंगे। तब तक बने रहे हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे।